मौन्सून आधे से ज्यादा भारत में दस्तक दे चुका है और तेजी से आगे बढ़ रहा है लेकिन उसी रफ्तार से बढ़ रहा है कोरोना वाइरस रोजाना हजारों नई कोरोना केस सामने आ रही है बारिश में मास्क भीग गया तो उसे लगाना मुश्किल हो जाएगा इसलिए गुजरात की एक कमपणी यूनिक मास्क लेकर आई है इस मास्क को बनाने का काम थेजी से चल रहा है कमपणी की कोशिश है कि मास्क को जल से जल ज्यादा से ज्यादा दुकानों तक पहुँचाया जा सके दिन रात कारीगर मास्क बनाने के काम में जुटे हुए हैं और इस मास्क की खुवी है कि ये पूरी तरह वाटरप्रूफ है जिस पर पानी का कोई असर नहीं होता ये specially मौनसून के लिए ही बनाया है पहले हम लोग बना रहे थे जब कोरोना आया तब कोटन के मास्क बना रहे थे जैसे चल रहे हैं नॉन विवन मास्क, कोटन मास्क सब अलग अलग तरीके से बना रहे है पर मौनसून के लिए किसी ने नहीं सोचा था कि क्या करेंगे जो मास्क गीले हो जाएंगे तो फिर उसको कैसे वेयर करेंगे तो हमारे कंपनी ने सोचा है वो प्रेजन करी ये वाटरप्रूफ मास्क जिस पे कितना भी आप मौनसून में बहार गुंगे तो वो बिलकुल भी पानी अंदर जाने का भी वो नहीं रहेगा मास्क पेहनना मौजूदा वक्त की जरुरत बन चुका है और फिलहाल लोगों के चहरे से मास्क खटने की कोई सूरत भी दिखाई नहीं देती ऐसे में वाटरप्रूफ मास्क मददगार साबित होगा लेकिन इस मास्क की ये अकेली खुबी नहीं है सूरत में तयार हुआ ये मास्क मौनसून के सीजन में इंडियन्स के लिए बेहत मरदगार साबित होने जा रहा है तीन लेयर वाले मास्क में वाटरप्रूफ कफडे के अलावा एक लेयर में स्पंच और एक लेयर में कॉटन रखा गया है छे महीने तक चलने वाले इस वाटरप्रूफ मास्क की कीमत बाजार में 150 रुपए के आसवास है ब्यूरो रपोर्ट जीमीटिया रपोर्ट रच्ट जीमीटिया झाल झाल